मुझे मौका मिला यहाँ हमारे प्रदान मंतरी के घर पे आने का और इन से बाचीत करने का तो मैं कोई पॉलिटिकल क्वेस्टिन्स नहीं लाया हूँ मुझे जानना है कि as a person, as a human being, एक इनसान के नाते हमारे प्रदान मंतरी हैं वो कैसे हैं क्या खाते हैं, क्या बाचीत, मतलब उनकी पूरी दिन में जो सब चीजे होती हैं मतलब पॉलिटिक को छोड़ के उसके बार में मैं उनसे जानना चाहूंगा तो सबसे पहले सर आपका बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने मौका दिया है आप से बात करने का मुझे अच्छा लगा कि हम 2400 घंटे राजनीती की बातों नहीं उलजे रहते हैं तो आपने हलकी फुलकी बाते और अव पॉलिटिकल बाते करने के लिए इच्छा जताई है मैं नहीं जानता हूँ दर्शकों को केतनी रोची होगी लेकिन जरूर मैं खुलकर के बाते बताना पसंद करूं बहुत बहुत लोग बहुत को जानना चाहेंगे आपके बारे में क्यूंकि आपके परस्नल मतलब जो लाइफ होती है कि जैसे कि मैं आपको बता हूँ मेरे मेरा ड्राइवर है उसकी बेटी उसने एक मैं उसको पूछ रहा था कि बटे तो अगर नेंदर मोदी जी को हमारे प्रदान मंतरी को कोई क्वेश्टन पूछना चाहेगी तो क्या पूछना चाहेगी तो कमाल का सवाल उसने पूछा कि कि क्या हमारे प्रदान मंत्री आम खाते हैं यह भी उसका क्वेस्चन है कि आम खाते हैं और अगर खाते हैं तो क्या काटके खाते हैं या ऐसे गुटली के साथ खाते हैं तो मैं जाना चाहूं कि आम खाते हो एक तो मैं आम खाता भी हूं और आम खाना मुझे बहुत पसंद भी है और गुजरान्त में आम रसकी परंपरा भी है लेकिन जब मैं छोट रहा था वैसे तो गया आम वाम खरीदना वरिदना तो हमारे लिए कोई उस परकार की को करतों में चली जाते थे तो हमारा देश का जो किसान है बड़ा उदार रहता है कोई खेत में आगण के खाता है तो कभी रोकता नहीं है चोड़ी करता है तो रोकता है तो आम के पैड़ पर जो पकी हुए आम थे वो खाना में ज़रा ज्यादा पसंद था याने उतारने के पात पकाया हुआ नहीं नेचरल कोर्स में पका हुआ और फ़े पूरा का पूरा अजब तब तो ही हाईजेनिक की है कोई समझ भी नहीं थी कि दोना चाहिए डिकना करना कुछ नहीं समझते थे ऐसा ही अपना कर लेते थे लेकिन बात में जिसे जे बड़े तो कई भराइट नरंदर जी मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि आपने कभी सोचा था कि आप प्रधान मंत्री बनेंगे कभी आपने सोचा था और सोचा भी था तो कौन से साल में कौन सी उमर में आपने सोचा था कि मैं इस देश को चलाना चाहूंगा कभी ऐसा विशाद नहीं आया और सामाने लोगों के मन में बात गले नहीं उतरती है शायद जो बन जाते हों सब के जीवन में ऐसा होगा मैं नहीं मानता हूँ कि हैने कोई एक तिम फैमिली ही उसी प्रकार से बैग्ग्राउंड बाली हो और किसी के मन में इच्छा जखती हो तो बहुत स्वाभाविक है पना मेरा जो फैमिली बेग्ग्राउंड है उसमें तो आगर मुझे कहीं अच्छी सी नोकरी की भी मिल गई होती है तो शायद मेरी माँ अडोस-पडोस के लोगों को गुड़ खिला देती है कि चलो में बेटे को वहां नोकरी में गई है कि उससे जादा हमने तो कुछ सोचा नहीं सा गाउं के बार कुछ देखा नहीं सा यह तो यक्षी यात्रा चल पड़ी और देश में यह लेता चला गया तो अपने आपी बनते चले गए सब जिम्मेवारी आती गई बहुत ही मतलब नैचरली रहा है इसमें वैसे मुझे मेरी दृष्टी मेरे वैक्ति के जीवन के दृष्टी से अननेचरल लग रहा है क्योंकि मेरा बैक्ग्राउंड मेरी दुनिया आज की जो राजनीती का तौर तरिया उसमें यह सब बढ़ता ही नहीं जी मुझे भी इसे करता है और इतना सारा क्यों मुझे देता रहता है यहां तक मैंने पढ़ा है आप सन्यासी बनना चाहते थे या आप सोल्जर या आर्मी में जाना चाहते थे ऐसा कुछ पी यह आपके बाद सही है बच्पन में मेरा एक स्वभावत किताबे पढ़ना लाइबरे चला ज में निकलते थे तो मुझे बढ़ा देखता था कभी बच्चे की तरह खड़े हो करके साल्यूर कर देता था मन करता था कुछ इतने में 1962 का वार हो गया तो हमारी हां से दूर एक महसान स्टेशन है मेरे गां से तो वहां स्टेशन पर है सब लोग जो फोज के लोग ट्रेनों में जाते थे उनका पड़ा सथकार करते थे चाहें अगरे तो मैं भी चला जाता था तो जाकर के मैं भी वो तो मुझे बड़ा मजा आता था तो मन पर हो गया कहां ये देश के लिए जीने मरने वाला रास्ता है तो कभी उस दिशा में सोचता था कि इतने में एक बार मैंने कहीं पढ़ा कि गुजरात में कोई सहीनिक स्कूल है उसमें आप दाखिल हो सकते हैं तो हमने अपनारे उस समय साथ एक रुपया दू रुपया से उसका सारा जानकारी अमंगवाते थे अब हमें तो अंग्रेज आती नहीं थी तो हमारे महले में एक स्कूल के प्रिंसिपल जब हरी मनियार करके रहते थे तो मैं उनके पास चला गया मुझे कभी बड़ी वेक्ति से मिलने से कभी संकोच नहीं होता था आज़से फिर चला गया आप बाहर जबास अहीं है कि भीतर मन में था तो मैं रामकरिशन मिशन में चला गया एक स्वामी आत्मस्थानन जी कि मैं उनको फिल बुलाए मैंने प्रधान मंत्री बना तो नहीं कहां चला जाता था अभी कलकते में अस्पताल में तो दो तीन बार हो आया था मैं तो वह बड़ा-बहुत मुझे प्यार करते थे समझाते थे जिनगी क्या है तिक ना क्या है और आपकर सम्भिशन आज समय को स दुनिया में चल पड़ा, बहुत कुछ भटका, बहुत कुछ घुमाद मिया देखी, और यह सब 18-20 साल, 22 साल की उमर महीं करता रहा मैं, लेकिन कुछ confusion भी था, कुछ इरादे भी थे, कोई guidance भी नहीं मिल रहा था, लेकिन मन में सवाल खुद प्यादा करता था, जवाब खु आपकी लाइफ को मैं अभी आपकी बात में सुन रहा हूं, तो मुझे लगता है अगर आप प्रदां मंतरी नियुकर होते होते हैं, जिस हिसाब से आप बता रहे होते हैं, तो सन्यासी ज़दा लगते थे,선्यासी बन जाते थे? अगर आप वैसे मैं क्या बनता यह कहना अभी कठिन लग रहा है क्योंकि जो सोचा नहीं वो बन गया वो तो हमेशा होता है मेरे साथ भी मैं भी आपको अगर एक किस्सा सुनाओंगा तो मेरे साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ है मैं क्या बनने वाला था मैं एक इस मार्शल आट का टीचर बनना चाहता था कहां मैं फिल्मों में आ गया और फिल्मों में आते आते ही रो बन गया तकर रहे आप से क्या हमारे प्रदान मंतरी जी को मैं यह जाना चाहता हूं गुस्सा आता है और मतलब क्योंकि देखिए सब को गुस्सा आता है I'm sure आपको भ आता है तो बहुत लोग को सर्प्राइज होता है. आपको गुस्ञा नहीं आता है? मैं बताता हूं. इसलिए यह कहना कि राजी, नाराजी, गुस्ञा मनुष्य के स्वभाव के हिस्से हैं. जीन्दगी उसके बिना हो नहीं हर प्रकार की चीजे हर के अंदर होती हैं. लेकिन जो मेरा 18-22 साल की जिन्दगी का जो एक बड़ा त्नपका था. वहां जो मेरी ट्रेनिंग हुई इसी बाते थी, जिन्दों को सिर्ता था. कि आप आपके जीवन में स्वभाव में इस्वन ने सब दिया है. अब आपको टाय करना है कि जो अच्छी चीजे हैं उसको बल देते हुए कैसे बढ़ना है. तो फिर ये चीजे हैं जो नेगेटिविटी नाती है, वो रुकती है. मैं कह सकता हूं कि मैं इतने लंबे समय तक मुख सब्सक्राइब करने का अफसर नहीं आया है. कभी नहीं आया. तक मैं आपको बता हूं, बाहर जो आपकी छवी है, वो एक बहुत ही स्ट्रिक्ट अड्मिनिस्ट्रेटर के नाम पर है. स्ट्रिक अलग चीज है. मैं स्ट्रिक्ट हूं, डिसिप्लीन हूं, लेकिन मैं किसी को नीचा दिखा करके, अफमानित करके काम नहीं नहीं करता, जो इसको प्रेजित करता हूं. कभी कोई चीज है तक मैं खुद हेलपिंग हैंड के रुप में ख़ड़ा हो जाता हूं. मान तो क्या होता मेरी दस मिट पहली इन्वेस्ट हो जाती है लेकिन वो मुझे समझ पाता है तो अगली बार जो आता है तो मुझे मेरा समय नहीं जाता है वो मेरी कलपना के अनुसार चीद लेकर क्या जाता है तो एक प्रकार से मैं कोई लेकर आता है तो उसमें से शिखता भी हो और सिखाता भी हो और मैं अपने टीम बनानाता चल जाता हो तो मेरे प्रेसर हैं, स्ट्रेस हैं, वो नीचे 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 whटते चले आते हैं तो मेरे पास कुछ बस्ट यह नहीं है तो मतलब आपको गुस्सा इतना गुस्षा नहीं आता अंदर तो होता होगा, मैं व्यक्त तो करने से अपने आपको बहुत रोकता हूँ होता क्या है जी, कभी माननों एक मीटिंग में अपने गुस्सा कर दिया गुस्सा कर दिया तो मीटिंग का एजन्ड अवगरे सब छूट जाता है हरे के मन पे वो दो, तीन मिनित की समय रहता है वो ही चाया रहता है वो बहुत nukš charity करता है जी जम बुझे गुस्सा आता है तो मैं आपको पता हूँ गुस्सा एक निकालना बहुत अच्छी बात है मैं चोटा मूर बड़ी बात, मैं आब से बहुत चोटा हूं और मैं कहूंगा कि आप गुस्से को जो है अंदर ना रखे उसे निकाले जैसे मैं निकालता हूँ क्या करता हूँ एक बॉक्सिंग बैक घर पे रखा हुआ है जितना हो सकता है सुबह साड़े चार पांच बजे मार लेता हूँ आपके emotions को, मैं अपने अंदर एक चीज डेवलप की थे, ऐसी कोई घटना है जो मुझे पसंद नहीं आई है, और मेरा मन करता है ऐसा क्यों हुआ, कभी होता है मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, कभी होता है मैंने ऐसा क्यों किया, मुझे ऐसा नहीं करना चीज था, और कभी ego भीच कागेज लेकर के बैठता था, उस सारी घटना का वर्णन लिखता था, कैसे हुआ, क्या हुआ, मैंने क्या किया, क्यों किया, खुदी, और उसमें जश्टी भाय करने की कोशिश नहीं करता था, फिर उसको मैं फाड़ करके फाच लेता था, पढ़ता भी नहीं था दुबार फिर से एक बार जीवन्त कर देता था, इससे क्या होता था, कि वो चीजे मेरी जो इमोशन्स है, उस कागेज के अंदर आकर कि फिर जल जाती थी, तो मैं एक प्रकार से फिर उसके उस प्रक्रिया के धर्म्यान, जो पहले मुझे सच लगता था, मैं सच हो, दो तीन बार लि अब वो नहीं रहा, इतना समय नहीं है. यानि मैंने अपने आपको ट्रेंड उस परकार से किया था. इतना बड़ा आपका घर है जैसे मैं अपने घर पर अपनी मा के साथ रहता हूँआ। आपका मन करता है जहादी आपकी मां, आपके भाई, आपके सारे जितने बी भी दरिश्तियार है, आपके साथ भर पर रहेँ। पहला है कि अगर मैं पीएम बन करके घर से निकला होता तो तो स्वाभाविकरेट से मेरा मन रहता है कि बहुत सब वही रहे है। मैं जिंद्गी की बहुत छोटी आईू मैं सब को छोड़ चुका हूँ। मैं बहुत छोटी आभी मैं छोड़ दिया उसके करण वो जिंद्गी ऐसी थी जो टोटली डिटेच बन गई और इसलिए जिसको कहें लगाओ, मोह, माया क्योंकि मेरी वो जिंद्गी में जो घर छोड़ करके निकल गया था वो जो ट्रेनिंग हुई वो उस प्रकार के हुई और उसके कारण एक अवस्ता के बाद छोड़ना है तो मुश्किल जाता है, उस समय जब छोड़ा तब तकलिफ होई होगी, लेकि अब जिंद्गी वो बन परते हो, और मैं यहां क्या करूगी तुम्हार साथ रहेंके, मैं अपने पुराने गाउं के जो लोग है, को विया मिलने आते तो बाते होती है, अपनी बाते होते हैं, तुम्हारे साथ में क्या बात करो, तो उस्वाब आई होगी है कि इसे का मन मेरे साथ नहीं लगेगा, तीसरा मैं भी समय नहीं देता। जतने दिन मां यहां रहीúa कि मैं अपनी फे Tuesday उलमने ही लगा रहता था। तो एकात बार साथ में खाना खा लेता था फिर भी जो भी पइन होता था कि मैं रात को बारा बहुता हूं तो मां को दूख हो रहा है कि क्या चार रहा है। मुझे अभी भी याद है, मैं आपसे जब पहली बार आपसे जब मैं मिला था तो मैं गुजरात में आपसे पहली बार मिला था जब आप आप President तो उस वक्त एक या दो मतलब मैंने आपको एक दो चुटकुले सुनाए थे और आपने भी मुझे एक चुटकुला सुनाय था तो मैं यह जानना चाहता हूं कि आपका हुमर अप प्रधान मंतरी बनने के बाद अब यह चुंथर यह चुटकुले अब अचाहरा है मिरे मिरे परिमार में में एक विसम नेरी जैसे आपको बता है आपकी बहुत स्ट्रिक्ट है अपकर भी जो से माद करते हैं कई लोगों ईसे बात्चीत करते ही हैं वो बाद्जर इयार बड़ा काम करना तो फो गजो एक ब को बानाई यह सही नहीं की और को यह कहता है कि मैं काम करवाता हुँ के शाय भूसफेसे नहीं कर रहा है है उद्तिकी ओक काम भुइब कर ना पड़ता है उसमें सचाही है लेकिन मैं किसी को दबाव नहीं करता हूं लेकिन वह जब खुद मुझे को देखते हैं पहले जैसे आफिस से आम तोर पे प्रदान मंतरी छे साथ बेजी निकल जाते थे दो पर मैं भी एक दो घंटे वो ऑफिस में नहीं रहते थे को मैं सुर्बें से जाता हूं अजब गरता हूं तो वह देखते निले हैं ग्रद उनको लगता है ग्विच्व काम कर रहा है तो एक प्रकार से टीम का स्पीरिड बन जाता है एक एक वर कल्चर आप डेवलप करते हैं मेरे आसपास वे वर कल्चर डेवलप होता है और वो मैं खुद काम करता रहता हूं उसके कारणा होता है स्ट्रीक ने डिसिप्लीन थोपने से नहीं आती है क्योंकि मैं जिन्दगी मैंने हुमन डिसोर्स डेवलपमेंट में ही अपनी जिन्दगी खापाई है आप लोगों को जूट बोलके लिए इंप्रेश भी नहीं कर सकते हो लंबे अर्से तक वो सब देखते हैं आपको कि या कि बात ऐसी करते हो करते हैं तो आप जैसे हैं वैसे रहो और उनसे काम करिए हां मैं काम के समय काम में रहता हूं इसलिए धरुदर की बाते इस समय खराब नहीं करता हूं मैं दूसरा मान लीजिए मैं मीटिंग कर रहा हूं और कोई मोबाइल फोन अपना समय बिगाड रहा है तो मैं फिर उनकी तरफ जाए अच्छा बताई अभी मैं जो विचार कह रहा था क्या हुआ तुनका ध्यान नहीं था तुनको लगता है था मोबाइल फोन मैं मैं तुटर देख रहा है तो तब से मेरी मिटिंग में समय लोग सबस्क्राइब कर दो आपने मने डिस्प्लिन खुद के जीवन में लाया तो सामने वाले को लगता है क्या रही है तोटली मेरे लिए डेडिकेटे ताइम था इन नहीं किया इन चीजों का प्रभाव प्रदा होता है कि जहां तो यूमर का सवार है मेरे परिवार में हमेशा एक अलपना थी कभी पीता जिराजी नाराजी हुए हो कभी चोटी मटी हो तो हमेशा मैं पूरे महल को एक आधी मिलेट में हलका कर देता था यह मेरा एक सोहाओ था आज भी मुझेवा करना का मजा आता है शब्दों से खेलना वगरे पर अब क्या हो गया है जी हर चीछ के अलग अर्थ निकाले जाते हैं आधा दुराबाग के उठा करके उशाल दिया जाता है तो अब डर लगता है कि कहीं कहीं जाकर के इरादा वो नहीं होता है हसी मजा कहा अबत सब होना चाहिए लेकिन अब दूर्प्योग हो जाता है तो अज ये सोशल मीडिया के वज़े से लोग कोई भी शब्द कोई बी उल्टा सीधा कर्वा करते हैं तो आप ज़र अपना हीमर को बचा के रखते हो लेकिन आपने दोस्तों के साथ आपके जो हाँ वो तो आ कि औरहे हैं मैं बयताहर रखा नहीं मैं दोस्ताना करता हूं तो मैं उनको चुकुले सुनाता रहता हूं कभी gen시면 vaccine क्या कोई दोस्त है यह आप अभी बिभी उनकाफ कभी चाह पीना अच्छे दोस्त हैं हम लोग साल में एक दो बार साथ खाना भी खाते हैं आच्छा है देखते हम तो वीडिया जो दिखाती हैं तो वही देखते हम गो तो पता ही हुथ पहले की बात है अब तो मैं मुख्यमेंट्री विंधी का तो किसी काम से मैं साथ पार्लामेंट गया था और गुलाम नभी आजाद और मैं बड़े दोस्ताना अंदाज में गप्पे मार रहे थे पर हम बाहर निकलते हैं तो मुझिया वालों ने पूछा कह रहे हैं आप लोग इत्रे पके दोस्तों बार दो तो तुम तो बहुले आरेजस वाले हो एक गुलाब नभी से तुमारी द हम लोग जीतने जुड़े हुए हैं सभी दल के लोग को शायद भाहर कल्पना निकर सकते हैं आपको हरानी होगी और बसे मैं यह बोलूंगा तो चुना में मेरा नुक्षान भी हो सकता है लेकिन यह मंता दीदी है साल में आज भी मुझे एक दो कुरते खुद स्लेक्रने ज अचा मिठाई भी बंगला देख्षी प्रदानमंत्री है शेक हर्चना जी तो मेरा दौरा हुआ तो तो ऐसे ही बंगाली मिठाईयों की चर्चा चली तो आज भी वह साल में तीन-चार बार कोई बंगाली नहीं मिठाई होगी है तो स्पेशली धाका से मुझे बेह देती है स्पेशली बड़ा आगरा करके है तो दमतादीदी को पता चला हूँ तो वह भी साल में एक दो बार मेरे लिए कुछ सो कुछ बेंगाली मिठाई जुरू बेच देती है पुरिजी मैं आपसे एक बात जानना चाहूंगा मैंने यह सुना है जब मैं पुछले वारी आइट्स साल मैंने यह सुना था कि जब आप गुजरत से गुजरत के सी.म से आप निकल के आप प्राइम मिनिस्टर जब बने थे तो आपकी जो जुमा पुजी थी आपके बैंक तो आज मैं जाना चाहूंगा आप नहीं भी जवाब दे सकते हैं आज आपका बैंक बैलनस कितना है इतने यह आदिये दूरी बात है अच्छा अधिये दूरी इसलिए है कि जब मैं गुजरात से स्कीम के रुप में निकला वैसे मैं मेरा कोई बैकर अंकाउट नहीं था कि सीएम बनने के बाद एमेले बना तो मेरा तंखाना शुरू हो गया आपकी बैंक अकाउन नहीं उसके पहले नहीं चाहां एक बच्पन में निकाला था तो वो भी बड़ी लंबी का था है मेरी स्कूल में मेरे गाहूं में कि देना बैंक का ब्रांच खुला तो स्कूल के अं राख वालएIST में आपको पैसे लाना है और हर महीने बैंक में जम्हा कराना आपके नाम से पैसा जम्हा होगा, तो हमने भी बैंक एकाउंट उसमें खुला दिया, आब हमारे गुलग में तो कुछ आया ही नहीं है, आने वाला कुछ था ही नहीं तो क्या का आएगा, हम तो क भी पैसे जमा नहीं कराया, आप जोड़के चले गए हम, बैंक में हमार आइकाउंट बना रहा, तो उनको हर साल वो केरी फोरवड करना परता हूँ, लिखा पर टिकरने परती थी, वो मुझे ढूंगते रहते थे, बैंक बन करना इसको बुलाइकास से, तो साथ 30-32 साल तक व एक बच्पन का बैंक एकाउंट पड़ा हूँ, आपको बन करना है, तो मेरी बैंक एकाउंट से दुनिया यह रही, लेकिन जब मैं CM बना, MLE बना, तो फिर जो वेतन मिलता है वाना शुरू हो गया, तब बैंक एकाउंट खुल गया, मैंने तो कभी वो देखा नहीं है, मै मैं ले जाके क्या करूँगा है, मुझे तो कोई उक्योग है नहीं, तो मैं यह दे देना चाहता हूँ, तो उन्होंने कहा भाई, ऐसा मत कीजिए, मैं करूँगा क्या इस से ले जागा है, तो खेर अफसर लोग मेरी इजयत करते थे ज्यादा बाहस ने की चले गए, शाम को एक senior अफसर को लेकर गया है, मिलने के लिए, फिर उन्होंने तीन लोग थे, जो समझाएं कि बोले मुझे खमधी जी, ठीक है, आपको ज़रूद नहीं पढ़े लिगे, आपके पर इतने कौट केशी चल रहे हैं, गुजरात में, वकील भी इतने महंगे होंगे हैं, आपको कभी न कोई पैशो की ज़रूद पड़ेगी, अब पद पर तो कब रहोगे हैं, कितना रहोगे आप, और बाद में मैं बोले कोई नहीं देगा आपको, तो हमारी प्रात्ना है कि यसा मत कीजिए, तो मैंना क्या करो, बोले ठीक, आपकी इच्छा है, तो कुछ हिसा तो उसमें से मैंने फिर 21 लाख रुपया दिया, अच्छा, उसमें से मेरे अपने जेव से दे दिया, और मैंने कहा कि यह जो हमारा सेक्रेटरियट है, उसमें जो ड्राइवर है, क्यों नहीं, उनकी खास करें कि बच्चियां, उनको यह शिक्षा देख्षा के लिए खाच क आने, और उसमें से मदद कर भी रहे हैं, फिर वहां मुझे सरकार के तरफ से MLA को एक प्लॉट मिलता है, पैसो से मिलता है, लेकिन कम पैसो, वो प्लॉट मिला, तो मैंने पार्टी को कहा, यह लेलो आप, आपको दे दे राचा, मुझे कुछ यह नहीं, तो मेरी वो प्रक् प्लॉट में लटका पड़ा है, शायद वो जमीन किसे को दे नहीं सकते है, इस प्रकार का कुछ भाई, मुझे पुरा व्याद मालूम नहीं क्योंकि मैं इस ती जो में रूची नहीं लेता, लेकिन जब भी वो क्लीर हो जाएगा, तो मैंने वो भी पार्टी को देना तह कि सब सच में गुजराती है न, क्योंकि गुजराती जो होते है, वो पैसों के लिए बहुत सही रहते हैं, मैं दो आपने इमना प्लॉट दे दिये, आपने पैसे दे दिये, तो आप, क्योंकि मैं आपको अगर आप ऐजाद़ दे तो मैं छोटा चुटकुला सुनाना चाहता ह एक गुजराती आदमी था, बुजर्ग आदमी था, वो मर रहा था, तो वो कहता है, मेरी गुजराती जरा इतनी ठीक निया ले वो कहता है कि मारो डीकरो किया छे, मतलब मेरा बेटा, तो बेटा अगर डड़ी हूँ याँ चुट, मारी डीकरी किया छे, डड़ी हूँ संब के अफेराइन कोनों मेरे बीवी का है कि mi happens are Pacinnhu other हिए險 सारे को इधर हैं रगे मेरे बुकान कि मैं मानने को तियार नहीं गी क्रूंगी मैंने देखा है गुजकर मेरे भॉक सारे फ्रें जो गुज्जराती तोस्टा गुज्राती जो होते हैं वह अपने पैसों को बहुत सभाल के रखते हैं, वो अपने पैसों से दूर नहीं रहे हैं. जो ठीके, यह बहुत बढ़ी है. अबार यहां चुटकुला चलता है, कि एक बार प्रित्वम प्रोट ट्रेन आई, रेलवे ट्रेन में, तो उपरी बर्थ पे, कोई पैसेंजर स्वया हुआ था, उसने देगा स्टेशन आया, तो उसने खीड की में आवाड लगा कि बहार किसी को पूछा, कि कौन सा स्टेशन आया, तो उसना का चाराना दोगे तो जवाब दूगा, तो पहले जवाब की जरूर नहीं अम्दाबाद होगा, समझ गया मैं, बिल्कुल तू यह बिल्कुल बात सही है, और एक बता बताता हूँ, यह किसी के आलोचना करने लिए नहीं है, लेकिन कोई भी आर्थ निकाल स जूते और थेला, यही सही मैं रेल्वे में भटकता रहता था और डाड़ी रहती थी, तो मैं पोने स्टेशन पर उतरा, और मेरे पर ज्यादा सामान तो था नहीं, मेरा एक वो जोला थे, एक अखवार था हात में, तो मैं पैदल चला जा रहा था, बिजे पोने में आरसेस दफ़ में जाना था, तो मैं पैदली जाना था, तो एक अखवार रिक्ष्या माला धीरे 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 साथ चलता था, फिर करीब सो दो सो मिटर गया होगा और उसने भारत ध्यान गया मां कि ही ऐसे चला रहा हो, जोली मेरी स्पीड से, तो मैं रहता भई, आपकी अख़ा थ तो मैं उसे का खर्ढ़ें क्या प्रोब्लम आपका? तो उसनों करे था आप आप नही हम नहीं ठख घएका, जो नहीं बटना खारे उससख तो मले आप समाज्वादी हैं से मलका नहीं बटना आफ़ाधादी कोम घार था।, तो मो वो स्टेशन में पब्लिक के साम में आटरिक्षान नहीं बैठते हैं, दूर जाके गुप चुप बैठ जाते हैं. क्यासा क्यों? लोगों के इंप्रेशन रहे के वो महनत करते हैं, साथगी वाले हैं. मुझे भी लगा है, आप समाजवादी हैं, तो औरों के तरह आपकी थोड़े देर के बाद बैठ जाओगें, तो इतनी मैं चलता हाथा, तो जब उसने मुझे पज़ाप समाजवादी हैं, तो मेरा तुरन जबाब था, मैं अम्दाबादी होगू. आपसे मैं पूछना चाहता हूं कि अगर आपको कभी एक अलादीन का चिराग मिल जाएं, और जिन कहें कि आपके तीन विशिज हैं, तो वो आपके तीन विशिज क्या होंगे? देखे, आलादीन चिराग मुझे मिल जाएं, और सच्मिन में उसके पास ताकत होगी, तो मैं उसे कहूंगा, कि तुम जितने भी ये समाज सास्त्री हैं, या जो एजुकेशनलिस्ट हो, उनके दिमाग में भर दो, कि भावी पीडी को ये अलादीन चिराग वाली कथा सुन जाना बन करें, कि ऐसा कोई अलाओ दिन होता है, और इशा इच्छा पूरी करता है, मैंना का उसको महनत करना सिखाओ, मैं कभी एक्सपेक्ट नी कर था आप ये जवाब दो, ये लगाए आपको ये तीन विशिज आप सोचोगे, क्या है तीन विशिज लेकिन ये एक बहु आपको भी पोस्ट रिटायरमेंट प्लाइन सोचा है, कि आपने जब ये सब कुछ खतम हो जाएगा, मतलब आप पॉलिटिक्स से सन्यास ले लेंगे, तो आपको आगे जाके आपने क्या करने एक बड़ा इंटरस्टिन चीज बताता हूं आपको, हम लोगों की एक मिटिंग थी, इनर सरकल की, अटक जी थे, अडवान जी थे, राजमाताश इंद्या जी थी, शेकंदर बग्त साथ थे, प्रमोर महाजंदी थे, और उसमें सबसे शोटी आउगा मह र अटिंग शुरू हाना बागी था, और जे गपे चल पड़े, कि भी रेटार्यर्मेंट के बाद क्या करेंगे, तो सबने कुछों के अपना बताया, प्रमोर महाजन इसको बड़ा लोगों को खुरुत फुरुतिर के निकालते थे, अचा, प्रमोर जी की व्यक्तितों की वि मैं सोचा ही नहीं, मैंने तो जब जो जिम्मेवारी मिले उसी को जिंदगी माना है, जिम्मेवारी ही मेरी जिंदगी है, और इसलिए मुझे कल्पना ही नहीं होती है कि मैरे इस मेरे समय बिताने के कुछ करना पड़ेगा, मुझे आपको एंगेज रखने के कुछ करना पड और जीवन का पौल-पौल, किसे ना किसी मेशन में ही कप हूँगा, ये आपने सोचा हुआ है, ये साइद सोतना नहीं है, मेरे पाद लुक्षे सिवाए कुछ मिजे पर कोशल यही नहीं है, जिस हिसाब से आप बताते हो, कि मुझे लगता है, आप जिन्दगी में मिलब जब जब CM से यहां जब PM बने थे, तो मैं यह जाना चाहूँगा, कि सबसे वैल्यूबल चीज आप क्या लेके आए थे यहां, इस घर के अंदर, इस घर के अंदर, सबसे वैल्यूबल चीज आपकी क्या रही थी, अगर मैं, वैसे ये पूरी बात्चित आपने पहले ही मुझे क कर लकोश माइता हुआ हूं है कि प्रधानमंत्री बनते समय है, शायत और प्रधानमंत्रियूं को यह बैनिफिट नहीं मिला है जो मुझे मिला है देश में इत्ने प्रधान्मंत्री हो गई इत्न प्रधानमंत्रियों को बारीक कि यूरे कॉल झूल बारी क्योंसे काम करना पड़ता है, आपको इश्यू आपके सामने सीधे आते हैं, सॉल्यूशन आपको सीधा करना पड़ता है, ये तजुर्वा शायद मेरे पहले के किसी प्रधान मुझर को कितना सद्वाग्य नहीं मुड़ा, देवगोडा साप मुख्वंतिर रहे थे, ल संबल दिया, बहुत बढ़ी ताकत दिया, ये मैं अपना मान सकता हूं कि महां से में लेकर जाया, ये जो देश के काम आ रहा है, आप, जैसे मैं जानता हूं, जैसे मैं आपके, एक स्टाफ मेंबर से भी बात कर रहा था, आप तीन या चार साड़े तीन गंटे ही सोते हैं, मत अब साथ गंटे तो सोना एक आमोमन, एक श्रीर को चाहिए चाहिए, आप साड़े तीन गंटे ही सोते हो, ये बात आपके सही है, मेरे, जो जितने मेरे साथी है, मेरे जानने वाले लोग है, या हमारे जो, अब सरकार में आया हूं, तो दॉक्तर भी रहते हैं, उन सब का मेरे से यह की आगला रहता है कि मेरी नेन में बढ़ाऊंग। राष्टती उबामा जब मुझे मिले तो वो भी सबसे पहले मेरे से इसी के मुझे गए। तो मुझे मुझे जी क्यों अच्छे दोस्ते हैं तू तारी करके बुलाते हैं दूसरे को तू आज पता नहीं है यह त कि मिलते हैं कि तू मेरी बात मानते हैं मन तो कि नेंद बढ़ाई के नीग बढ़ाई अब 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 पता नहीं मेरा ऐक बाड़ी साथ हो गया एप आपको नेद आती तेन चालो में अटें नेंद जो है मेरी इतने कम सेंफ में पूरी हो जाती है त्रेस कि वेश से तो आप अपने जाते हो कि अब मुझे काम शबिया है. यह लगा नॉर्म यह ली यह जोनी कि कोई भी बैक्ति उड़ता है हात पेरी देम जड़ता है आंखें आज से करता है मेरा कुछ नहीं आंखें खुलती है अब यह हो सकता है वो मेरी जो 18-22 साल के कालखंड में जिस जिन्दगी को मैं जी रहा था उस में से शाहिदे डवलप हुआ है अब वो मेरा मेरे मेरे शरीर का वहीसा बन गया है तो लेकिन मैं जैसा आपने का रिटार्र होने के बाद क्या करोगे तो पहला काम मैं निंद कैसे बढ़ा हूँ इस पर सोचूंगा कहां बटो यहां आज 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 आपके सारा कावित पढ़े हैं तो आपको कभी मैं यह जाना चाहूंगा वैसे कई लोग जानना चाहेंगे कि नरिंदर मुदी जी को जब जुकाम लगता है तो वो क्या लेते हैं आप हैरान ह कि अवाउटी फिर वही कहूंगा मैं ऐसी कठीन जीनगी जीकर क्या है है तो डॉक्टर क्या होता है यह महंगी दवाईयां क्या होती है सोफिस्टी क्या होता है वो सब आप अब ऐलवेदिक भी बहुत इश्वास कर तो गताता है अब आठी हो लिगे के सिजिनमे जाते हैं तो अब जो अक्याला इंसान हो हो क्या करेगा valid okay को संब्साली तुबालबर को तो कुछ बजाल रहते हैं एक का यृ थे नहीं सागिटर्पिय नहीं और शेका हाण नहीं करवा सकता है अब मैं क्या करता था था यह जो असाम का गंशा होता ना इसको पहर पर बात देता था पूरा और बीच में एक छोटी लखडी तोड़ करके पैड से लगा जेता था इसको मैं करू करता था तो प्रेसर राता था ऐसा पूरे बोड़ी को मैं अपना मसाज खुद ऐसा तरीका तो आसी चीजे में इवॉल करता था अपने यह मैं बहुत साल पहले कैला से यातरा पर गया था पैदल की टोटल यातरा गरीब थाउजन किलोमेटर का था पैदल गया कुछ और भी लोग थे बड़े लोग भी महां कभी अब यातरा में आते थे अब बहुत बड़े- महेंगे वो चंब्री बचाने के सब लेकर के आये हुए थे मेरे पाद तो को था मेरे पाद केस्टर ओल था और वो भी रो सिधा वो गहनी से निकाला हुग तो उसकी मैल भी बहुत खराब होती है तो मैं उसी को लगाता था अब यह लोग आज में छथे दीन मूह नहीं दो पर शुक्तर के उनकी चंब्री जहल करके निकल लेकर लटक गई थी तो बड़े परिशान देते थे मुझे कुछ नहीं होता था बड़ा महें तरनार है तर तो मुझे पूसरे लगे आप क्या करते हो तो पुछ निबाए केस्टरों लगाता हुग तो रात को हम जब पहाड संदो क些ट्र करने जब द rifकार जाता है डात्रीम काम होदा या मेरा आगा जाता है नैं यह वी इक बंद केस्टरों बेसे ले जाता है जू काम होता है तो घरम पानी फूरा पानी पीड़ा घरम पानी न्म पानी बूसमे कुछ संभच नहीं कुछ कुछ सिम्पल घरम पानी दूसरा हो सके तो फास्टिंग करता है अच्छा अच्छा एकडम से सीवाय पानी को शने एक दो दिन 24 गंटे एट-ारीज गंटे जादा नहीं करना पर तीसरा इस सर्सों का तेल होता है उसको थोड़ा गरम करके थोड़ा गरम करके रात को दो तीन बुन जाल देता है जहन ब करता हो मैं पूछना चाहूँगा आपसे मैं एक मैंने चीज फॉलो की है जिसको कहते हैं कि साथ बारा पांच इन्टु चालीष, यहना दर्टाशस नहीं, पिप कर लेदा हूं, इन्टु छालीष यहनि कि जब भी एक घता हुं, उसे चालीष भर चबाना है, है तो यह मैंने अपने शास्त्रों में पड़ा है, कई लोगों से बात किया तो आप इस सहमत है? बिलकुर सही रास्ता आपने चुना हुआ है। हमारे देश में मुलादत यही है, यह बेश्टन जो बड़ आया, उसने फिर दिरे दिरे बड़ाव किया कि लोग वरना हमारा किसान आज भी गाउं में सुर्यास्त के पहले सुर्यास्त के पहले खाना खा लेता है, और दिन में भी आपने देखा होगा किसान सुबे एक प्रकारते हुए उसको आप नास्ता कहते हैं, लेकिन अप्चुली उसका वो लंच जैसा ही होता है, तो काफी मातरा में बड़े-बड़े आपका एक फैशन स्टेटमेंट बहुत बड़िया है, मतलब दारी वाडी एक दम सही पाहिए किया हुआ और मनला कभी-कभी मैं देखता हूं आप half sleeve kurta पैनते हैं, ज्यादा करके half sleeve kurta पैरते हैं, तो यह जो पैशन यह जो है, यह जो आपकी जो shaving और यह सब, क्या यह मनला फैशन जो है, यह आपने खुद ने किया है या आपने किसी को अपने बहुत अच्छा सवाल पूशा, जैस दरसल क्या है, मैं छोटी bag bag, मेरी jin जी थी और मैं ट्रावलिंगी करता लेता था यह आपने बता जो लेंगा और तो मैं देखता था कि अधिक तो मैं कपड़े खुद धोता था, सीम बना तब तक मैं कपड़े खुद धोया हूं, कभी मैंने कपड़े तो फिर मैंने किसे सो डिशफ्चां कि अंगी ठोचां कि लव आँ लभी भाहहिं तो मुझे एतना ज़्यादे भोड़ता है था, दूसरा मेरे बैग में वह जगा ज़्यादा लेता है , मैंने खुद 3 काड़ दिया था, अच्या हो जगा ज़्या यदा लेता है, इसलिया अपने तक मैं काड़ द भी था कि गरीबी के कारण कभी कभी इंफियरिटी फिर होती थी लोगों के बीच पे तो उसको उवरकम करने के लिए शाय साइकोलोजी पड़ी होगी बच्पन में ऐसा मुझे रखता है तो मैं क्या करता था अब हमारे घर में वो प्रेस करने के लिए कुछ था नहीं तो मैं यह बरतन कर लोटा रहता है उसमें कına भघिता द़्हंर कोईला गर्म कोरा और उसी से एक परों को फ्रेस करता था और पहन के जाता था पहन के जाता था जूटे नहीं ते तो मेरेक मामा एक दिना गरते तो पता नहीं का मुझ कर गया तो वन्हाइं मेरे जूथी ला दिये कि मैंने थोड़ी दिन में तो जंदे होना शुरू हो गए तो मैं क्या करता था क्लास्रूम में सब बच्ची चले जाते थे मैं रुका लहता था और टीचर जो ब्लैकबड पे लिखता है ना तो बाद में जो छोटा चॉक्स्टिक का तुकड़ा रह जाता है वो एसे फैंक द लेता था और डेली ये कई बार आपसे मिला हूँ आप घड़ी जो है वो अभी तो आपने सही पेनी है लेकिन घड़ी आप ज्यादा करके ऐसे पहनते हो गड़ी में सही पहनता हूँ तो मुझे मिटिंगों में बैठता है ना तो मैं नहीं चाहता हूँ कि उसी को पता चले कि मैंसे घड़ी देख रहा हूँ उसको इनूरी फिर दोता है तो मैं उसके सम्मान के लिए हमेशां टान आउं कि ऐसे चुपे ख़गर देखता हूँ कि अब को बैठ रहे बात कर रहा हैं ख़गरी देखता है तो मतलब कि उसको इशारा करो भी बहुत हो गयाई जाओ तो यह मेरे मन मेंशा है कि किसे का एक प्रकार के, हीड़न वे में है मिलव बहुत मिनुटली आप महनदो आपको आपको अब आपको किया कि आप अप घरी युटी पहनते हो मैं देखा दां काई कई आप आप सही देखं़ ओदीम्री आपको ह१। अटिटर या इन्स्टरग्राम यह सारी चीजह आप देखते हैं सरबムा यह आप फ्रहूद से उसे मुझे भार दॉँम्हों प्रह से ऊच्वा कता चेजह आपका भी टुईटर देख्टाहूं और प्रहा प्रह हो घृत्र लगता है कि वो जो मेरे पर गुसा निकालती है ट्विटर पर तो उसके करन आपके परिवारिक जीवन में बड़ी शांती रहती होगी उनका पूरा गुसा मेरे पर निकल जाता होगा इसलिए आपको बड़ा आराव रहते सुकुन बेलता होगा तो वैं आपके लिए इस प्रकार से जीरिवाई उन से में मिला था बहुत पहले और कारण क्या था यह बड़ा इंटरेस्टिंग है गुजरात में बहुत बड़ा आकाल पड़ा था तो हम लोग कुछ सामाजी काम करते थे उसमें हम लोगों को यह बटर मिलके केंदर चलाते थे चांस पिने गल्मी में लोगों प्रजन थे मिठाई के बहुत बड़े बापारी थे नाम तो मैं भूल गया वो उनको लाए थे और उने डोनेशन भी दिया था और हमने ऐसे चाज के इंदर चालू किये थे बटर मेलके बहुत बड़ी मातला में जैसे पानी की परव रहती है बेजी चाज की परव रहती थ तो उस समय मैं उस शेवा के काम में लगा था और उस समय इनके नाना यह वहाँ थे तो उस समय मेरी उनसे मुलागात हुई थी तो मेरा उत्रगार से उनसे परिचे रहा है तो आप मतलब खुद भी पढ़ते हो और लोगो बेलकॉल मैं पढ़ता भी हो और मजा लेता हूँ आपको वैसव मैं जब आप अपने ओपर कोई मिम्स बने हुए देखते हो जो सोचल मीडिया अते है तो बोब मेम डेके चारामिए लेक्षा पर च्चछा तो वह समय अचा लगता है जैसे देखो मैं कुछ चार्पंच मिम लेकर आया हूँ यह देखिगे यह यह लिखा है This tea seller can give nation unity, equality, safety, prosperity. So, ये एक है, इसमें लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ है चटनी के बिना डोकला है बेकार, अब की बार मोधी सरक्थार. ये देखे, हमारे मेरे ही सारे fraternity के लोग आया थे, आपसे मिले तो सब के यहां लगा दिया है, ये आपने देखा है? ये मेरे देखा है, ये आद देख रहा हुगा. अच्छा, ये देखा है. तो ये रोई छेटी जो है, ये आक्शन डिरेक्टर है, मीर्स नरिंदर मोधी जी और अगले दिन आपको इतना सर पढ़ा सीजा मोटर साइकल लिया, आपने निकल पड़े. तो ये मीम देखे, आपको कैसा लगता है? मैं एंजोए करता हूँ, मैं उसमें मोधी को कम देखता हूँ, क्रेटिविटी को ज्यादा देखता हूँ. तो मुझे उस क्रेटिविट अपको बता हूँ, आप और मैं भी बात कर रहे हैं जबारा हूँ, मुझे का मुझे कामन मेन की जो सेंस है, उसकी जो क्रेटिविटी है, उसका अनालीसिस है, ये समझने में बड़ा बना क्या होता है? ये बनी-बनाई लोगों के जो परोसी हुई चीज होती थी, फाइश् होता है, बैजा सोचल मेडिया का मट्रिल होता है, फिनिश नहीं होता लेकर उसमें से आपको सच्चा ही हाठ लग जाती है, जो ये वेट कर रहा हूँ, जब ये आएगा तो इसके ओपर भी बड़े मीम्स बनेंगे, तो आप तो खैसे तो यार मैं मुझे मेरे लिए पहली होता है, ये मतलब कुछ लोग होता है, इंटेंशन से आपको चुभेशले करते हैं, जानबुच करके, उस समय आपने आपको संतुलित रखने से उसके सारे इरादे फेल हो जाते हैं, और वो उसको उसकी नेंद राम कर देते हैं, अगर आप उसको रियक करते हैं, महनत की, इतना मोदी जी के बाल लॉचले वाली चीज की, मोदी के कोई खोई निरा है तो वो परेशार हो जाता है, पिर वो अपना बंद भी कर देता है थोड़े देर बाद, यह भी बात सही है, आपसे बात करके मुझे बहुत बहुत मज़ा आता है, आपसे मैं दो-तीन ब कि अबीद गैले भीच्बशित करそう है,।वा Любन अधिन जिसने सब कुछ देखा है है, जहिला है, बहुत है और भीच्पाओन है और र शख च्रीवाइड है ओर सबद से मीरा आलसेस है, पिकते बहुतने हैसे हैं मुझे यह मुखा मिला है आपसे बातचीत करने का क्या आप मन्तली आपकी जो सैलरी में से कुछ आप अपनी माता जी को भेजते हैं अज़ बेश्ट जब भी मिले जाओंगा सवारूपया वो पक्का मेरे हाथ में देती है आज भी अच्छा नहीं करते हैं को जरूद पर नहीं है दूसरा शायद मैं ऐसा मुख्यमंत्री भी रहाओ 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 अग्या परिवार का कोई खर्चा सरकार को नहीं है हुआ बाकियों को परिवार का मेडिकल ह्ल्मल इसमैं डिवड counting मैं बात ग्रीवार नहीं कर दो किंस्वन इसा बन रहा है इसी अपने आप परिवार पra देश को अपना परिवार बना एक इसी मीं लग रहता हूं nya हूँ जुदीजी मैं ये जानना चाहूंगा कि आपको बच्पन में ऐसा कॉन साधिय था, जो आप खेलते थे को मैं बच्पन में संकी शाखाओं में लाता था, संकी साखाओं में चाहिए, बड़े अच्छे वैज्ञानिक खेल होते हैं, जिसमें टीम स्फिरिट आये, जिसमें जैसे एक खेल होता है, जो सब सरकल में बैठते हैं, फिर जो हमारा लीडर होता है, वो पूसता है, आपके राइट साइट पर जो बैठा है, उसकी एक क्वालिटी बताओ, अब है तो खेल, लेकिन आपको उसके कान कॉंशियस ले जाता है, आप दूसरे के गुणों क देखना चाहिए, अब खेलते खेलते ही, डेवलप्मेंट होता है इंसान का, और इसलिए मुझे बच्पन में संग की शाखाओं में, खेलों के द्वारा, टीम स्पिरिट क्या होती है, रिस्पॉंसिबिलिटी शेयर करना क्या होता है, ये खेल है संग में, बढ़ बढ़िय ये गुरूप, मैं कहने हेते हो, लेकिन मैं इंडूविजल खेल के बजाए, गुरुप वाले खेल को हमेशा पसंद करता रहा है, क्योंकि वह एक प्रकार से आपके व्यक्तित्व को अलग से डेवलेप्रप से जो इंडूविजल खेल होता है, वो आपको अलग प्रकार कर वो गरत करता है समय नहीं कर दो अलग प्रकार करता है तो जिन्द्गी जीने के लिए गुरूप वाले गेम्स खेलने चाहिए इंडिविजल कितना ही हैं बढ़े चल जाये लेकिन गुरूप वाले खेल जुरूर खेलना चाहिए यह मेरा मत रहता है जी आपने कभी गुली रंडा खेला है बेलकोल खेलता था हमारे यह गाउं में घ्यलते दे के लेकिन जादागी तर मैं थैरने के लिए चला जाता था मुझे पानी पसंदी तरने के लिए चला जाता ह। दो थकारण मेरा स्विमिंग से गया, मैं बहुत घंटों तक स्विमिंग कर लेता था, तो मेरे शरीर के जो अगर मुल्हूत कहें, बॉड़ी डेवलप्मेंट जो कहें, वो साई स्विमिंग से हुआ है, वो गाउंवाला स्विमिंग, अपने गाउं में तालाब में, नेर हो गई, मैं प्रदान मंत्री बना और सितंबर में गया था, तो आपने जब आपने इतने सारे स्पीच इस दिये हैं, तो वो आपका पहला स्पीच था जो वर्ल्ड वाइड पूरी दुनिया, तो वह यू नवस, क्या मेरे प्रदान मंत्री, मेरेंदर मोदी जी नवस थे उस दिन, म यहाज महां से जा रहा था, हमारे आपसवरों ने मुझे ब्रिफिंग भी किया था, जब मैं अमेरिका पहुंचा, तो हमारी फोरें मिस्टर सुष्मा जी, उनकी मीटिंगी जादा होती थी, तो उनको पहले जाना पड़ता है, तो पहले गई भी थी, तो पहुंचने के बा कर लेंगे क्या है, तो वो अड़ गई, उन्होंने बड़ा आगरें नहीं कि बोले साथ, ऐसा नहीं कल था, आच आपसवरों लोग बोलनी पाते थे मुझे, किसे नमीजे कहां भी नहीं था, तो यहाँ एक स्टम पो भाशन नहीं करना चे बोले, लिखी स्पीश होना चेज लेकिन उन्हा ने बिलकुल पकड़ करका नहीं साथ, इसमें आपके नहीं चलेगी, आपको मानना पड़ेगा, तो मुझे आपको क्या करेंगी, मैं आपना बता देता हूं मुझे क्या बोलना है, तो मैंने वहीं पर उत्दमाई, मैंने इसके आधार पर आप बना दीजिए आपको अब मुझे प्रॉबलम नहीं था, पढ़ना ये प्रॉबलम था, मतलब पढ़ना यानि कि यहने पढ़कर के बोलना हाँ, वह बने कभी आपको देखा नहीं है, मुझे बहुत दिक्कत होती है, बहुत दिक्कत होती है, मेरे थौट प्रोसेश इतना तेज चलता है, तो मेरा पहला भाषण जो है, वह पढ़कर के मैं किया हो हूँ, यहने मैं अचली पढ़ रहा हूँ, आपने देखा हो गए मेरी हाथ में कांगेज है, तो यह सबसे पहले मुझे नेपाल तरदाम नितरी बने के बाद, तो हाँ भी मैं एक्स्टेंप बोल दिया था, और वह भाषण आज भी मश्वूर है, नेपाल में पहला भाषण तो एक्स्टेंपो वला भाषण आपका हमेशे आप मैंने कभी वैसे देखा नहीं आपको मेरे लिए, मेरे लिए फिर वो इस प्रकार की जो मिटिंगे होती है, उसमें बहुत आवश्यक हो गया, बात में मुझे देश का मसला होता है, कोई दद और शब्द न चला जाए, तो फिर खार मैंने भी मुझे उस डिसिप्लिन को फॉलो करना चाहिए, लेकि मेरे पहले बासर का मेरा रूप भी यह है, फिल्में देखते हैं? अब ही नहीं देख पाता हूं, लेकिन मेरे गाउ में एक थिएटर था, और मेरा एक दोस्त था, दसरत करके, उसके पिता जी थिएटर के बाद सिंग चना बेचते थे, और हम गाउन वाले उनको लक्ष्मार भाई थिएटर वाला बोलते थे, बेचते थे तो चना से, उनसे हमारा परीचे था, तो हम बहाँ जाके बैठते थे, और अगर थे, बारी बैठते थे, तो माली को कह देते थे, जर इन बच्चों को बिठा दोना, तो फिर वो मुफत में हमको थे यटर में जाने का मुखा बिल जाता हुथा, वो लक्ष्मार भी यो सिंग चना बीचते थे, उनके करण, तो मैं और हमारा दोस्त है, दसरत, तो हम दोनों बैठके मुवी देखते थे, तो बच्पन में मुवी देखने का यही एक हमारा तरीका था, बाद में जिनगी ऐसी बन गई है, तो मैं मुखा नहीं मिलता, लेकिन शायद एक अभिताब बच्चन जी आय थे जब मैं सीम था, उनका बड़ा अग्रह था एक पाफ फिल्म शा तो मैं उनके साथ देखने चला गया रहा तो ऐसा कुछ हुआ है लेकिन वह बी ज्यादा अपने बिल्कुल नहीं कर पाया, वाब नहीं बड़ा तो मैंने एक फिल्म बनाई थी आपको मैंने हलका सा कुछ बताए भी था पहले कि तॉयलेट एक प्रेम टा फिल्म बनाई थी और मैंने वो मैं खुद देख नहीं पाया लेकिन मैंने लोगों को बहुत कहा कि देखो भई सामाजिक जीवन पर कैसे फिल्म में चल सकती और बन सकती हैं अब कमर्शल हिसाब से मैंने पूरे बनाया थे बलके गाने वाने वगेरा ये माँ पिता सब कुछ उसमें रखा हुआ था और असले कथा बनाता तो लेकिन खेर मोट तो मैंने रील लाइफ में किया थे लेकिन आपने रील लाइफ में करीबन नौ करोड से भी ज्यादा तो एक इसा हो कि जैसे कि आप में जैसे ही आप प्राम था पर निस्ट्र बने तो सब से पहले आपने स्वच्छ़ ता गे उपर भाट कि तो आप को डहन को डर नहीं लगा कि आप पहली बार मॉजा प्राम मेने बने हैनो और सब पहले heart एसी बें रखा हुआ और सब से पहल कि हमारे देश में बीमारी गरीबीन सबकी चीजों के साथ हेल्थ बड़ा सबसे बड़ा विशा है लिकिन प्रिवेंटीव हेल्थ के लिए दो चीजे में देखता है एक स्वच्छता और एक फिटनेश आप अपने शरी को फिट रखे तर बनाइए तो बाकी आर्थिक रूप से बोज बनता नहीं है जिन्दगी उसकार से जीए परस्नल है जीन में तो हमारी हाँ सास्त्रों के कारण समस्कारों के कारण घर में आओ तो पैर दो कर गया हाओ भाद धो मंदिर में जाते हो तो नहां करके जाओ सब बहुत सिखाए जाता है सोशल आइजीन के प्रति हम उ दुनिया में अगर इतना बड़ा दुनिया को देने के लिए टूलिजम डेवलपने हो रहा है एक कारण है गंद की वैसे भी किसी भी समाज के लिए सोभा नहीं देता है तो मेरे मन में बड़ी चीड है मैंने सोचा इसको एक जनांदोलन बना जेना चाहिए और देश को घर सब्सक्राइब करने माला जी तो कॉन होता हूं करने माला जी देशने चीज को उठाली आप अज प्राइम मिनिस्टर आप कभी चिल एकदम अराम करते हैं मतलब कुछ अराम से बैठके यू बैठें गार्डन में सोच रहे हैं बता ऐसे कुछ नहीं चिला उटके लिए मेरी एक आदत है मुझे अब करने ही पाता हूं लेकि मेरा बड़ा स्वभाव रहा है एक तो मुझे सुभे पांच बजे चाई पीने की आदत है बिना शक्कर चिनी में लेता नहीं है आदत नहीं लेता हूं दूसरा मुझे शाम को छे बजे दिन में किसी के साथ कटसी के लिए थोड़ा ले लिए दो गूटता है अलग बादे चाई की आदत नहीं है तेकि शाम को छे बुझे मुझे चाई की आदत है ऐसा लगता है मेरी बॉड़ी रिक्वाइर कर रही है लेकिन वो मुझे तब मजा आता है मैं छट के नीचे नहीं हूं सीध हां से मेरा संपर खोना गुले में बठा हूँ अक्ले बठा हूँ और वहाँ आराम से चाय पीका हूँ ए बोज़े बहोत पसंदा था बहुए कहां यहाँ कॉन यहां ही मैं कर लेता हूं और मेरे पाफिस पाउस्लिक शाए हो लेकिन जो सभूब मैं इनके बाद क्या करोगे दो उस काम को जाजा करूंगा पहले में रेगुलर करता था तो अब दिवाली में चार पाट दिन कहीं चड़ा जाता था और पात दिन के लिए मेरी जो रिक्वार्मेंट रहती थी पानी वगर वो साथ ले लेता था और वी मैं उठा के ले जेको नहीं और मैं पहले रिसेच करके रखता था कहीं जंगलों में कोई जहां इंसान नहीं लेकिन पीने के लिए शुद्ध पानी अवेलेबल हो ऐसी जगा ढूंता और वहां जाके मैं रहता था कभी पैड के नीचे क्या को भी खंधर कोई मिल गया तो उसमें पड़ा रहता थ अचा वुशा मैंने तो टीवी बेगर तो थे नहीं रेडियो भी मैं साथ नहीं रखता था नाखवार कुछ नहीं कागज पेंद भी नहीं किताब भी नहीं कुछ नहीं और पांच दिन मैं ऐसे ही अक्टिना रहता था प्रकृति को देथना एक प्रकरते मेरा वो कारकम का मैं मुझ से मिलने जाता हूं मैं मुझ से मिलने जाता हूं मैं मुझ से मिलने जाता हूं ऐसा है मेरा वो मेरी जिन्गी में बहुत बड़ी ताकत देने वाली चाहिए तो अब नहीं कर पाता हूं अब नहीं कर पाता हूं आप ते कैस पीजी बगर ऐसा कबर हो गया है विजार को टिकनाय तो टिकनाय, कुछ लिखता भी नहीं था, ऐसे ही रहता था, तो यही मेरा एक तरीका रहता हुथा, आप जाय बेशते थे और मैं जी बेटर था, दोनों के आप और मेरे में यह भी है कि हम दोनों के कोई गौड फादर नहीं थे, हम अपनी जिंदगी अप सब्सक्राइब को मिला मुझे, बहुत लोगों से मिलने का मुखा मिलता था, हरेके स्वभाव को समझता था, बिनाकारण जो पीने वाला है गुसा करता था, डार देता था, ते इन चीजों को सिखने में बहुत कामाया, लेकि एक चीज मैंने बहुत मजयतार है, मैं जब ल बढ़िया हिंदी कैसे बोल लेता है, तू तो बने गुज्जू है, तेरा मुरार जी वो दोस्ताना है, बहुत बढ़िया यूके थे, तेरा मुरार जी इतने साल तक यहां रहा लेकिन उसको हिंदी बोलना नहीं आता है, ऐसा मुझे हो, तो उसका कारण ये था, कि बै, साह बेता था, तो मेरे गाउं में ये जो ट्रेने तो बहुत कम आती थे, लेकिन ये माल गाड़ी होती है, जो माल ढोती है, वो जादा और मुम्बई में जो भैसों के तबेले रहते हैं, उसके जो दूद बेचने वाले लोग है, वो क्या करते हैं, दूद जब भैस देती है, बाद में वो गाउं में आकर छोड़ देते हैं, वो भैसों को लाना ले जाना एक बड़ा कारोबार चलता था, तो वो आते थे और वो पिचारे गांसवास उसे में भरते दूसी में रहते थे और बहांसों को ले जाते थे एक वेक्ति आए गा तो तीन चार दिन रहा चोपाई आवपाई आपना भाजन किरतन करते रहते तो अभी आखे बाइड जाता था, तो मुझे उसकी कानने नौर्थ के कल्चर से परिचायाया, तो एक प्रकार से चायने मुझे ये लेंग्वे सिखा दी तो आप ये सौंग की बात आई, आप कभी कोई हिंदी गाना ग आप दोड़े, ऐसे जो गीत थे बहुत पुराने, तो बहुत अच्छे लगते थे, आज के कोई गाने हो नहीं भी नहीं हो आज तो पता ही नहीं कुझे, मुझे आप से बात करके बात नहीं नहीं, जाए देश की जिए, लोगों के लिए काम आएगा कुछ बाते नहीं नह बहुत सारी चीजे काम में हैंगी, लेकिन मुझे अच्छा हीलेगा कि यह चुनावी आपा धापी तुटू मेमे के बीच यह भी पछल होता है, तो जो आप पूते हैं कैसे रिलेक्स होते हो, यह भी तरीका है रिलेक्स होने का।